नमस्कार, स्वागत है आप सभी का NMF news पर। मैं हूं आपके साथ रोहित। sambhal से आई कुछ तस्वीरों के साथ शुरुआत करते हैं, उसके बाद चर्चा करेंगे। दरअसल ये तस्वीरें जो देख रहे हैं आप, ये sambhal के jama masjid के आ, की हैं और सर्वे का आदेश कोर्ट की तरफ से दिया गया। vishnu shankar jain की याचिका पर यह बड़ा आदेश जारी किया गया। हरिहर मंदिर होने का दावा किया गया है इस jama masjid को और इसी संबंध में फैसला सुनाया गया। इसके बाद सर्वे कराया गया। हरिहर मंदिर के दावे वाली याचिका को स्वीकारते हुए चंदौली सिविल जज की ओर से आदेश जारी करने के बाद इस पर बहस शुरू हो गई। sambhal के jama masjid का सर्वे कराया गया, वहीं की ये तस्वीरें हैं। कोर्ट के आदेश के बाद मंगलवार को टीम पहुंची। शाम तक सर्वे टीम को देखते ही आसपास के लोग जुट गए, प्रदर्शन भी किया। दो घंटे तक सर्वे का काम हुआ और अधिकारी इस वक्त मौजूद रहे। दल बल के साथ कमिश्नर पहुंचे और jama masjid का सर्वे किया गया। ये तस्वीरें sambhal से आई। vishnu shankar jain की याचिका पर यह आ, सर्वे शुरू हुआ है और बहस भी इस पर शुरू हो गई है। अब एडवोकेट योगेश अग्रवाल से बातचीत करेंगे इस मामले को लेकर, लेकिन सबसे पहले आदेश आने के बाद vishnu shankar jain जो कि याचिकाकर्ता हैं, उन्होंने क्या कुछ कहा वो सुना देते हैं।
देखिए, sambhal में जो हरिहर मंदिर है, हम सारे लोग जानते हैं कि हमारी आस्था का केंद्र है और हमारे बिलीफ और फेथ के अनुसार यहाँ पे दस अवतार में से कल्कि अवतार इसी जगह पे होना है। पंद्रह सौ उनतीस में बाबर ने इस जगह को, मंदिर को तोड़ के यहाँ पे तथाकथित masjid के रूप में कन्वर्ट करने की कोशिश की थी और आज उसी के लिए यहाँ पे दावा पेश किया गया है, क्योंकि ये एक ए एस आई प्रोटेक्टेड area है और ए एस आई प्रोटेक्टेड area में किसी भी तरह का अतिक्रमण नहीं हो सकता है। वहां पे अभी भी ऐसे बहुत सारे साइंस और सिंबल्स हैं जो hindu मंदिर के हैं, हरिहर मंदिर के हैं। इसीलिए आज इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए माननीय सिविल जज सीनियर डिवीजन sambhal ने ये आदेश पारित किया कि वहां पे एडवोकेट कमीशन जारी हो और एडवोकेट कमीशन वहां पे सर्वे करके वीडियोग्राफी फोटोग्राफी के माध्यम से उसके बाद कोर्ट के समक्ष अपनी रिपोर्ट दाखिल करे और कोर्ट के ऑर्डर की कंप्लायंस में, न्यायालय की आदेश की कंप्लायंस में हम लोग आगे बढ़ेंगे और एडवोकेट कमीशन महोदय से नियुक्त का ये प्रार्थना करेंगे कि वो कोर्ट के ऑर्डर की कंप्लायंस में वहां पे कमीशन आगे बढ़ाएं और वहां पे फोटोग्राफी वीडियोग्राफी के माध्यम से कमीशन कैरी आउट करने के बाद माननीय न्यायालय के सामने ऑर्डर छब्बीस रूल नाइन और टेन के तहत अपनी रिपोर्ट सबमिट करें।
योगेश जी, hindu पक्ष का दावा है कि ये jama masjid नहीं हरिहर मंदिर है।
जी। देखिए, दावा बिल्कुल सही बोल रहे हैं, क्योंकि जितने भी ये इस तरह के masjid बने हैं ये सब अतिक्रमण का वो है, रिजल्ट है, क्योंकि ये जो पूरा का पूरा पिटीशन लगाई गई है, ये हमारे कैला देवी के महंत हैं ऋषि राज जी, उनके थ्रू ये पिटीशन लगाई गई है, जिसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं vishnu shankar jain, जो हमारे अधिवक्ता हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में ज्ञानवापी केस को भी देख रहे हैं, जिन्होंने जिनके पिताजी ने हमारे अयोध्या का केस भी देखा।
हम्म हम्म हम्म
और अब जो ये दावा है, जो ये दावा करा जा रहा है कि ये मंदिर जो था ये हरिहर मंदिर था, जिसको कन्वर्ट कर दिया गया जामा मस्जिद के अंदर।
ठीक। हम्म
अब देखिए, जब वहां पर आ, सिविल सीनियर जज के द्वारा, जो हमारे सीनियर सिविल जज हैं चंदोशी के आदित्य कुमार जी, उन्होंने जब ये आदेश पारित करा कि यहाँ पर एडवोकेट कमीशन बिठाया जाए, जो ऑर्डर छब्बीस रूल नाइन के अंतर्गत आता है, सी पी सी के अंतर्गत, जहां पर इस मंदिर के अंदर जाकर के इसकी वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करने के लिए बोला गया।
हम्म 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 हम्म
और जब ऐसा बोला गया तो वहां पर उस माहौल को बिगाड़ने के लिए, ताकि इस यहाँ की फोटोग्राफी ना हो पाए, वहां के जो muslim बहुल इलाके के जो muslim थे वहां पर इकट्ठा हो गए और किसी तरीके से इस कमीशन को काम करने से रोकने की कोशिश की गई।
हम्म हम्म
लेकिन यहाँ पर प्रशासन ने अपना पूरा इसके अंदर मदद करी और ये कमीशन ने अपनी फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी इसको पूरे तरीके से ले ली है। अब सात दिन के अंदर अंदर ये कोर्ट के अंदर जमा होगी और नेक्स्ट डेट के अंदर इसके अंदर पता लगेगा क्या रिजल्ट आया है।
हम्म हम्म
अब ये जितनी भी, क्योंकि ये तो अभी एक मंदिर की बात हो रही है, एक मस्जिद की बात हो रही है रोहित जी।
अ, हाँ।
अगर हम बात करें, दिल्ली में भी ऐसी बहुत सारी मस्जिदें हैं जो अतिक्रमण करके बनाई गई हैं, या तो वो पार्क की जमीन पे है।
हाँ।
अब यहाँ पर जो vishnu shankar jain जी बोल रहे हैं कि क्योंकि ये ए एस आई के अंतर्गत आती है, पुरातत्व विभाग के अंतर्गत आती है, तो यहाँ पर इसको प्रोटेक्ट रखा जाना चाहिए।
हम्म
जो यहाँ पर ऐसे सिंबल हैं, जो पुरानी तस्वीरें हैं, जो मंदिर के अंदर होने की जो बताती है, ये बताएगी कि ये मंदिर था पहले, उन चीजों को यहाँ पर सेव करके रखा जाए।
हम्म हम्म
जब ये पुरातत्व विभाग के अंदर आते हैं तो यहाँ पर इनको चेंज कर इनको चेंज करने की कोशिश की जा रही है और इसको पूरे तरीके से कन्वर्ट करने की कोशिश की जा रही है।
जी योगेश जी, आ, नहीं योगेश जी, आ, बिल्कुल बिल्कुल सही, लेकिन देखिए ज्ञानवापी वाला मामला हो, राम मंदिर वाला मामला हो या तमाम और जगहों पर, क्या जो सिंबल मिल रहे हैं, जो आ, पुरानी चीजें मिल रही हैं, उसी के आधार पर दावा किया जा रहा है?
यहाँ पर मस्जिद नहीं चलाई जा सकती। बिल्कुल उन्हीं के आधार पे किया जा रहा है। देखिए, ये जितने भी थे ये hindu आस्था के केंद्र है, क्योंकि इस मंदिर के लिए बोला जाता है कि भगवान इसी मंदिर के आसपास यहाँ पर अवतार लेंगे।
हम्म हम्म
अब जब ऐसी हिंदुओं की आस्था है और इस मंदिर के अंदर इसको कन्वर्ट करके मस्जिद बना दिया गया, वहां पर वहां पर पूरे तरीके से जो वहां की मूर्तियां हैं उनको खंडित कर दिया गया है।
हम्म
अब जब इनकी वीडियोग्राफी होगी और उनकी फोटोग्राफी निकल के आएगी और ए एस आई का इसके अंदर सर्वे होगा, पहले भी इसके अंदर ए एस आई का सर्वे हुआ इस जगह पर, तब पता लगेगा यहाँ रियलिटी क्या थी, कैसे इस मंदिर को तोड़ करके, क्योंकि ये बाबर के टाइम में ये काम हुआ है, पंद्रह सौ उनतीस का बता रहे हैं ये वाकया है, जब बाबर इंडिया के अंदर आया उसने सारे मंदिर मस्जिद जितने भी मंदिर थे उनको तोड़ तोड़ कर उनको अपने कब्जे में ले लिया और बाद में इन सारे मंदिरों को मस्जिद में कन्वर्ट कर दिया गया।
हम्म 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 हम्म
अब कैसे ये masjid में कन्वर्ट हो गई, कैसे कन्वर्ट हो गई?
बिल्कुल योगेश जी, बिल्कुल योगेश जी, vishnu shankar jain ने जो याचिका दाखिल की थी उसके अनुसार भारतीय सिविल प्रक्रिया संहिता सी पी सी के आदेश छब्बीस के नियम नौ और दस के तहत एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त कर विवादित स्थल का सर्वे कराने की मांग की थी।
जी
कोर्ट ने उनकी इस मांग को स्वीकार कर लिया, लेकिन कोर्ट ने स्वीकार कर ली मांग, सर्वे के लिए जब टीम पहुंची तो वहां पर जो प्रदर्शन करने लोग आ गए, दो घंटे तक बवाल किया, उनके लिए क्या इंतजाम किया जाए शुरुआत से ही, ताकि किसी भी तरीके की अनहोनी ना घट पाए।
जी देखिए शुरुआत से देखिए अन, अनहोनी ना घटे इसके लिए प्रशासन को पहले ही वहां पर अपने पुलिस बल को तैनात कर देना चाहिए। और यहाँ पर मैं इस बात की उत्तर प्रदेश सरकार की और वहां के प्रशासन की तारीफ करूंगा कि ये सर्वे इमीडिएटली करवा दिया गया, क्योंकि वहां पर भीड़ इकट्ठा हुई थी इस सर्वे को रोकने के लिए, इस एडवोकेट कमीशन को रोकने के लिए, ताकि ये एडवोकेट कमीशन जो इसके अंदर कमिश्नर हैं रमेश राघव जी, उनको अपना काम करने से रोका जाए, उनको वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी करने से रोका जाए।
हम्म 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 हम्म
लेकिन प्रशासन ने अपना पूरा बल दिखाया वहां पर और वहां पर लोगों को वहां से हटाया गया।
हम्म हम्म हम्म
जो वहां पर शोर शराबा कर रहे थे, इस काम को करने से रोकने की कोशिश कर रहे थे, उनको वहां से हटाया गया और पूरा सर्वे वहां पर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी ले ली गई है। अब ये जमा करा जाएगा सिविल जज के पास और उसके बाद पता लगेगा इसके अंदर क्या रिजल्ट आया, इस फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी का क्या रिजल्ट आया।
हम्म हम्म बिल्कुल, लेकिन जिस तरीके से लग रहा है कि लोग तो इकट्ठा हो गए, लेकिन जो सांसद हैं जियाउर रहमान बर्क, वो प्रदर्शनकारियों के बीच में पहुंचे, कहा जा रहा है कि उन्होंने शांत कराया, तब मामला शांत हुआ, वरना बड़ा बवाल हो सकता था।
सांसद को आया किसने था? ये समाजवादी पार्टी के सांसद हैं और आप जानते हैं समाजवादी पार्टी का हित किस चीज में रहता है।
जी।
क्या वो वहां पर माहौल बिगाड़ने आए थे या कंट्रोल करने आए थे?
हम्म
अब चीज हो गई तो बाद में कुछ भी बोला जा सकता है ना, बाद में तो ये बोला जा सकता है कि ठीक है उनके आने पे ही कंट्रोल हुआ है।
हम्म
अगर उन्होंने कंट्रोल कराया तो ये तारीफ काबिल बात है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि एक सर, एक सरकारी महकमा है, एक कोर्ट का आदेश है, उसको पालन करना सबका कर्तव्य है।
हम्म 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 हम्म
हमारे देश में कोर्ट ने कोई आदेश दिया है, अभी कोर्ट ने ये आदेश नहीं दिया है कि ये मंदिर मंदिर है या masjid है, अभी तो कोर्ट ने वहां पर सर्वे करने के लिए आदेश दिया है, वहां की वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करने के लिए आदेश दिया है।
हम्म ले, लेकिन लेकिन योगेश जी, जियाउर रहमान बर्क ने मामला शांत कराया, यह खबर आई, उसके साथ ही उन्होंने फैसले की मंशा पर भी सवाल उठा दिए। कोर्ट ने जो फैसला दिया उस पर भी सवाल उठा दिया और उन्होंने कहा कि यह न्याय संगत फैसला नहीं है।
नहीं, न्याय संगत फैसला कैसे नहीं है? अगर कोई पिटीशन लगाई गई है कोर्ट के समक्ष, अगर कोई पिटीशन जाती है और कोर्ट को उस पिटीशन के अंदर जब ये लगता है कि इस पिटीशन के ऊपर संज्ञान लेकर के उसके अंदर का एडवोकेट कमीशन बिठाना है, तभी तो कोर्ट ने संज्ञान लिया है।
हम्म हम्म
कोई पिटीशन के अंदर, क्योंकि पचानवे पेजेस की पिटीशन लगाई गई है, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे सबूत लगाए गए हैं जो ये बताते हैं कि ये पहले मंदिर था, हिंदुओं के आस्था की एक प्रतीक के लिए और एक हिंदुओं के आस्था का एक स्थान था जहां पर हिंदू अपनी पूजा अर्चना करते थे।
हम्म हम्म
जब ऐसे यहाँ पर सबूत लगाए गए हैं तभी तो कोर्ट ने इसके अंदर संज्ञान लिया है और यहाँ पर एडवोकेट कमीशन अपॉइंट करा है।
हम्म हम्म
तो इसके अंदर मंशा वाली बात कहाँ से आ जाती है?
अब इनकी इस बात को देख करके पता लगता है कि उनकी मंशा वहां पर शांत कराने की नहीं थी, इसमें भी वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
हम्म बिल्कुल। आखिरी सवाल, आखिरी सवाल सोशल मीडिया पर।
अब ऐसी चीजों में सबसे पहली बात सबसे पहली बात तो क्या
जी योगेश जी बात पूरी कीजिए।
सबसे पहली बात तो यह है कि क्या समाजवादी पार्टी के जो हमारे ये सांसद है, इनको वहां पर बुलाया गया था?
हम्म
क्या वहां पर कोर्ट का कोई ऐसा आदेश था कि वहां सांसद भी पहुंचे?
हम्म
उनका पहुंचना अपने आप में एक तरीके से बताता है कि भीड़ को इकट्ठा करा गया है।
बिल्कुल ठीक है, कई सवाल खड़ा करता है, लेकिन योगेश जी आखिरी सवाल, बात होती थी अयोध्या काशी मथुरा की, अयोध्या का काम पूरा हुआ, काशी मथुरा की बारी है, ये तमाम हिंदू संगठनों की तरफ से, हिंदू धर्म के लोगों की तरफ से कहा जाता है, लेकिन काशी मथुरा के अलावा भी तमाम ऐसी जगहें हैं जहां पर भी काम चल रहा है, जहां पर तमाम याचिकाएं लगाई गई हैं।
देखिए सर, ये तो चारों तरफ चल रहे हैं और हिंदू जाग चुके हैं। बहुत सारे ऐसे हिंदू संगठन हैं, कुछ ऐसे एक्टिविस्ट हैं, जैसे दिल्ली के अंदर प्रीत सिरोही है जो मस्जिदों के ऊपर काम कर रहे हैं, जो अवैध अतिक्रमण करे अतिक्रमण करके, देखिए हम किसी भी ऐसी मस्जिद के खिलाफ नहीं है जो प्रॉपर रूल्स के अंदर बनाई गई है।
हम्म हम्म हम्म
बात यहाँ पर आती है कि क्या मस्जिदों को सरकारी जमीन पर, रेलवे की जमीन पर, क्या पार्कों के अंदर बनाने के लिए गवर्नमेंट ने कोई परमिशन दी थी? ये अतिक्रमण करके इनको बनाई कैसे गई?
हम्म
कैसे congress की सरकार के अंदर ये सार, सारी मस्जिदें बनी हुई हैं, ये सबके सामने आ जाएगा और कैसे इनको मदद की जा रही है। वक्फ बोर्ड होने के बाद भी, इतनी जमीन होने के बाद भी ये अतिक्रमण करते हैं, अतिक्रमण करके मस्जिद मंदिर बनाते हैं, मस्जिद बनाते हैं। वहां पर देखिए मस्जिद बन रही है और इनके दरगाह बन रही है इनकी, और पूरे तरीके से ये घेराव की इनकी पूरी एक पॉलिसी है।
हम्म
एक बहुत बड़े एजेंडे पे काम चल रहा है,
ठीक है, ठीक है योगेश जी, बहुत बहुत ठीक है योगेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में जुड़ने के लिए।
बहुत बड़े एजेंडे पे काम कर रहा है।
फिलहाल अब देखना होगा कि sambhal की जामा मस्जिद को लेकर आगे क्या कुछ होता है। सर्वे का आदेश दे दिया गया है, दो घंटे का पहला सर्वे कर भी लिया गया है, तो अब आगे इस पर नजरें लगातार बनी रहेंगी, क्योंकि sambhal का जामा मस्जिद अगले कुछ वक्त में बहुत हॉट टॉपिक रहने वाला है। तो फिलहाल योगेश जी इस पर जुड़ने के लिए, अपनी राय देने के लिए, चर्चा को विस्तार देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब दर्शकों की बारी है, कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। बने रहिएगा NMF news पर लगातार। नमस्कार।